Hello everyone, my name is Parth and welcome back to my YouTube channel. बच्चों, हमने animal classification ये चैप्टर स्टार्ट किया है, एसएससी क्लास 10 का, 10 स्टैंडर्ड का, साइंस 2 टेक्स्ट बुक का 6 चैप्टर। आज हम इसका देखेंगे लेक्चर नंबर 5। इसमें हम देखेंगे फाइलम Echinodermata, Hemichordata, Chordata, इन तीनों में क्या होने वाला है। एंड Chordata के अंदर आते हैं तीन sub phylums, Urochordata, Cephalochordata, Vertebrata also called as Craniata. इन सारी चीजों के बारे में हम विस्तार में बातें करने वाले हैं। If you are new to the channel, subscribe कर देना, शेयर भी करना वीडियो को और लाइक भी करना, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। चलिए शुरू करते हैं। तो बच्चों, हमारा पहला फाइलम है Echinodermata. अभी ध्यान से सुनना, इकाइनो मतलब स्पाइनी, कांटे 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 वाला, डर्मा मतलब स्किन। तो ये जो फाइलम है इसका लिटरल मीनिंग क्या है? Spiny skin. तो इसमें कौन से एनिमल्स आएंगे, ध्यान से सुनना। Body is covered with spines. अब ये सारे जो एनिमल दिख रहे हैं, स्टारफिश जैसा लग रहा है आपको, सी अर्चिन, सी कुकुम्बर, ये सारे एनिमल्स यहाँ पे आने वाले हैं जिनके बॉडी के ऊपर आपको क्या दिखते हैं, कांटे। Body is covered with spines. And ये जो कांटे हैं they are made up of calcium carbonate, CaCO3। इनको हम कैलकेरियस स्पाइंस भी बोल सकते हैं। कैलकेरियस मतलब कैल्शियम कार्बोनेट का बना हुआ है, ठीक है, काफी सिंपल चीज है। एंड तीसरी बात, इनका हैबिटेट, ये लोग एक्सक्लूसिवली मरीन एनिमल्स हैं, मतलब सिर्फ सी वाटर में मिलने वाले हैं आपको, ओशन वगैरह में ही मिलने वाले हैं, फ्रेश वाटर में मिलते नहीं है, ठीक है। तो हमने बॉडी फॉर्म की बातें की एंड हैबिटेट की बातें की। चलिए, तो एक सिंपल सी बात, बॉडी ट्रिप्लोब्लास्टिक रहने वाली है, ये तो अब सब, सब जगह कॉमन है। ट्रिप्लोब्लास्टिक मतलब तीन जर्म लेयर मिलेंगे, एक्टोडर्म, मेसोडर्म और एंडोडर्म। काफी सिंपल। एंड एक और कॉमन बात है, ट्रू बॉडी कैविटी इनके पास प्रेजेंट है। बॉडी कैविटी क्या होती है? It is the space between the body wall, मतलब बाहर का जो स्किन है एंड अंदर का जो डाइजेस्टिव कैविटी है, इन दोनों चीजों के बीच की जगह। आपको ये जो जगह दिख रही है बीच में, वो जो स्पेस है उसका, भाई उसको हम क्या बोलेंगे? Body cavity, coelom. ठीक है बच्चों, काफी सिंपल। चलिए फिर एक बात करते हैं सिमेट्री की। अभी यहां क्या बोला है, देखो, एडल्ट्स शो रेडियल सिमेट्री। ये एक एडल्ट स्टारफिश आपको मैं दिखा रहा हूं। इसके कितने आर्म्स हैं? There are 5 arms. अगर उसको मैं सेंटर से डिवाइड करूं तो मुझे इक्वल हाफ मिलने वाले हैं। तो इसको मैं 5 अलग-अलग डायरेक्शन से डिवाइड कर सकता हूं, मतलब ये रेडियल सिमेट्री दिखा रहा है बच्चों, बराबर है। अच्छा एक और बात, इसके सेंटर में आपको जो छोटा सा होल दिख रहा है स्टारफिश के सेंटर में, वो होल उसका माउथ है। ये माउथ का क्या इंपॉर्टेंस है ये भी हम, ये भी आपको मैं 2 मिनट में बताऊंगा। अभी इतना बात समझ लो भाई, एडल्ट क्या दिखाता है? रेडियल सिमेट्री दिखाता है।
लेकिन जब ये स्टारफिश एक लार्वा था, एक छोटा सा बेबी था, इसका जो लार्वा होता है ना वो बाइलैटरल सिमेट्री दिखाता है। ठीक है बच्चों, स्टारफिश का लार्वा बाइलैटरल होता है, एक ही डायरेक्शन में डिवाइड करोगे तो इक्वल हाफ मिलेंगे, लेकिन जब ये एडल्ट हो जाता है तब वो रेडियल टाइप का सिमेट्री दिखाने वाला है। काफी सिंपल है यहां तक बच्चों, एकदम क्लियर है। ठीक है, अभी सुनो, इनका लोकोमोशन, इनका जो मूवमेंट है, it is with the help of tube feet. अब ये स्टारफिश के आर्म्स जो हैं उसके नीचे अगर आप देखो तो आपको छोटा छोटा ट्यूब्स दिख रहा है, इसको हम बोलते हैं tube feet. And tube feet को यूज करके वो लोग मूवमेंट दिखाते हैं, लोकोमोशन दिखाते हैं, एक बात। But these tube feet are also used to capture the food. अभी ध्यान से सुनना, अगर इसके जो ट्यूब फीट है, इसके जो आर्म्स हैं, उसके बीच में मैंने एक शेल रख दिया। हमने पढ़ा है ना, शेल के अंदर मोलस्का होता है, एक सॉफ्ट बॉडीड एनिमल होता है, वो शेल मैंने उसके आर्म्स पे रख दिया। तो ट्यूब फीट का यूज करके वो शेल धीरे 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 अपने माउथ तक लेके आएगा। ठीक है बच्चों, फिर उस शेल को ओपन भी कर देगा अपनी ट्यूब फीट को यूज करके वो। अभी स्टारफिश के माउथ में से उसका स्टमक बाहर आता है, आपको जो दिख रहा है यहाँ पे, उसका स्टमक बाहर आता है and digestive enzymes, digestive juice इस शेल के अंदर जो फिश रहेगा ना, एनिमल रहेगा, उसके ऊपर रिलीज किया जाएगा। फिर डाइजेशन स्टार्ट होगा एंड जो भी न्यूट्रिएंट्स है वो फिश, अ, एनिमल के अंदर, मोलस्का के अंदर, वो सारे न्यूट्रिएंट्स स्टमक में एब्जॉर्ब होने लगेंगे। ठीक है बच्चों, ऐसे पूरा डाइजेशन होते रहेगा, न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब होंगे और फिर स्टमक वापस अंदर चला जाएगा। ये लोग डायरेक्ट तो फूड खा नहीं सकते, लेकिन स्टमक बाहर आता है एंड डाइजेशन करता है। तो ऐसी सारी चीजें इनके अंदर होती हैं। काफी इंटरेस्टिंग एनिमल्स हैं, है ना बच्चों? ठीक है, एंड देखो स्टारफिश वगैरह तो मूवमेंट दिखाते हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी एनिमल्स हैं who are sedentary, ये लोग मूवमेंट दिखाते नहीं है। ये सी अर्चिन है, ठीक है, सी अर्चिन एक ही जगह पर चिपका हुआ रहने वाला है, इसलिए उसको क्या बोला है, सेडेंटरी। काफी सिंपल। चलिए अभी इनका जो स्केलेटन है, it is made up of spine. देखो बच्चों, एक्सोस्केलेटन मतलब बॉडी के बाहर का, एक्सोस्केलेटन काटे काटे हैं, बॉडी के ऊपर काटे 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 हैं, स्पाइन्स हैं, लेकिन इनके पास एक इंटरनल स्केलेटन भी होता है। सुनो, it is made up of ossicles. अभी आप इसके अंदर का स्केलेटन देखो, देखो उसके जो आर्म्स हैं उसके अंदर आपको छोटा छोटा प्लेट्स दिख रहा है, हड्डी के जैसा प्लेट्स है, इनको बोलते हैं ऑसिकल्स। ठीक है, ये ऑसिकल्स भी कैल्शियम कार्बोनेट के ही बने हुए हैं। तो बाहर का स्केलेटन किस चीज का है, स्पाइन्स का है। अंदर का स्केलेटन किस चीज का है, ऑसिकल्स का है, प्लेट्स का बना हुआ है जो कैल्शियम कार्बोनेट के ही बने हुए हैं। यहां तक बिल्कुल समझ में आ गई ये बात, ठीक है।
ये एनिमल एक हाई कैपेसिटी दिखाते हैं फॉर रीजनरेशन। देखो स्टारफिश का अगर मैंने एक आर्म या फिर दो आर्म कट कर दिया, आर्म मतलब उसका हाथ, तो एनिमल अपने आर्म्स को वापस उगा सकता है, रीजनरेट हो सकते हैं। लेकिन अगर मैंने आर्म कट करके साइड में रखा है तो उस आर्म में से पूरा एनिमल आने वाला नहीं है। ये एक बात याद रखना, ठीक है। एनिमल का हाथ काट दिया तो हाथ आएगा, लेकिन हाथ में से पूरा एनिमल वापस नहीं आने वाला है, ठीक है। रीजनरेशन दिखाते हैं लेकिन दे आर नॉट इनविंसिबल, मर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि अल्टीमेट इमॉर्टल लाइफ दी हुई है उन्हें, ठीक है बच्चों। चलिए एंड लास्ट बात करेंगे उनके रिप्रोडक्शन के बारे में, सेक्सुअलिटी के बारे में। दे आर यूनिसेक्सुअल, मतलब इनमें मेल अलग होगा, पप्पा अलग होगा, फीमेल अलग होगी, मम्मी अलग होगी, अलग अलग बॉडी में होते हैं। हमने पढ़ा है ना, मेल एंड फीमेल अगर एक साथ रहेंगे तो उसको क्या बोलते हैं, हर्माफ्रोडाइट एनिमल्स। किसमें दिखता है ये? प्लेटीहेलमिन्थस में दिखता है एंड इवन अर्थवॉर्म में दिखता है, एनालिडा में, ठीक है। चलिए तो कुछ एग्जाम्पल ले लेते हैं। सबसे प्यारा कॉमन एग्जाम्पल है भाई स्टारफिश, इसका कोई तोड़ नहीं है, ये तो हमें पता है। सी अर्चिन, इसको भी खाया जाता है बहुत ज़्यादा, एशियन फूड वगैरह में वो लोग इसको खाते भी हैं। इसके अंदर भी एक सॉफ्ट टाइप का कुछ बॉडी होता है उसके अंदर, ठीक है, जिसको खाया जा सकता है। एंड एक होता है ब्रिटल स्टार, ठीक है, काफी डेंजरस दिखने वाला एनिमल है। And we have sea cucumber. तो ये सारी बातें हो गई Echinodermata के बारे में। आई होप सिंपल था। चलिए आगे जाते हैं। चलिए तो बात करते हैं नेक्स्ट फाइलम की, Hemichordata. अभी इसके लिटरल मीनिंग, इसका जो वर्ड है Hemichordata, उसका मतलब क्या है? हेमी मतलब आधा, हेमिस्फीयर आपने सुना है, आधा स्फीयर। वैसा Hemichordata मतलब आधा Chordata. ये एनिमल्स पूरी तरह कॉर्डेट नहीं बन पाए, आधे कॉर्डेट हैं। तो इनमें ऐसा क्या है, चलिए देखते हैं। सबसे पहली बात, ये जो एनिमल्स है ये वर्म्स होते हैं, लंबे लंबे वर्म्स हैं, और इनका जो बॉडी है ना, it is divided into three parts. सबसे पहला, इसके ऊपर आपको ऐसा ट्राइंगल दिख रहा है, वो जो ट्राइंगल जैसा स्ट्रक्चर है ना, उसको बोलते हैं प्रोबोसिस, ठीक है। प्रोबोसिस के नीचे जो ऐसा फुगा हुआ पार्ट है वो है उसका कॉलर, एंड कॉलर के नीचे जितना भी पूरा बॉडी है उसको हम बोलेंगे ट्रंक। तो प्रोबोसिस, कॉलर एंड ट्रंक, ये तीन पार्ट हो गए बॉडी के, ठीक है। दूसरी बात, नोटोकॉर्ड इनके पास प्रेजेंट है, इनके पास पहली बार नोटोकॉर्ड आया। नोटोकॉर्ड क्या होता है? A supporting rod like structure, ठीक है। लेकिन इनका जो नोटोकॉर्ड है it is present only in the proboscis, ऊपर जो ट्रायंगल है उसमें ही। पूरे बॉडी में नोटोकॉर्ड नहीं है, सिर्फ उसके प्रोबोसिस में है, तो इसलिए इनको हम आधा कॉर्डेट बोल सकते हैं, हेमी कॉर्डेट। काफी सिंपल चीज है। चलिए फिर they are also commonly called as acorn worms. ये जो आपको नट दिख रहा है, इस नट को बोलते हैं एकॉन। आपने आइस एज देखा है, उसमें वो स्क्विरल होती है, ये नट लेके सब जगह भागती है, छुपा देती है। What is this nut called? Acorn. अब ये कीड़े का आप प्रोबोसिस एंड कॉलर देखोगे तो वो ऐसा नट जैसा दिख रहा है, तो इसलिए इनका नाम पड़ गया एकॉन वर्म्स। काफी सिंपल, ठीक है। फिर ये लोग रहते किधर हैं? They are marine animals, मतलब एकदम सी वाटर में ही मिलने वाले हैं। And they live in burrows in the sand. Sand में ऐसा टनल्स बना के, खड्डा बना के अंदर छुपे हुए रहने वाले हैं। तो खड्डा बनाने के लिए उनके प्रोबोसिस में ट्रायंगल के अंदर नोटोकॉर्ड दिया है, सपोर्टिंग रॉड दिया है, सो that खड्डा करने में हेल्प हो। ऐसे इनका इवोल्यूशन हुआ है, डेवलपमेंट हुआ है। समझ रहे हो बच्चों? ठीक है। फिर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है बच्चों, इनके पास होते हैं pharyngeal gill slits for respiration. देखो आपको यहाँ पे छोटा छोटा ओपनिंग्स दिख रहा है, इसको बोलते हैं pharyngeal gill slits. Gill slits तो आपने सुना होगा, फिशेज में भी होती है रेस्पिरेशन के लिए, लेकिन फैरिंजियल का मतलब क्या है, ध्यान से सुनना। मेरा जो माउथ है, माउथ के पीछे कुछ स्पेस होती है जहां पे मेरा इसोफेगस, फूड पाइप स्टार्ट होता है, उस जगह को यहां पे पीछे फैरिंक्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फैरिंक्स। अभी इमेजिन करो अगर मैं एक मछली होता तो मेरा गिल स्लिट्स यहां पे साइड में होता, फैरिंक्स के साइड में स्लिट्स होता, तो उस गिल स्लिट को बोलते हैं फैरिंजियल गिल स्लिट, because वो फैरिंक्स के साइड में। काफी सिंपल। तो इनके पास भी वैसा गिल स्लिट्स प्रेजेंट है फॉर रेस्पिरेशन। ठीक है बच्चों, चलिए फिर ये यूनिसेक्सुअल भी हो सकते हैं या फिर बाइसेक्सुअल भी हो सकते हैं। इसका मतलब आपको पता है, यूनिसेक्सुअल मतलब मेल एंड फीमेल अलग होंगे, एंड बाइसेक्सुअल मतलब मेल फीमेल ऑर्गन्स एक ही बॉडी में भी प्रेजेंट हो सकते हैं। तो यहाँ पे दोनों वैरायटी मिलने वाला है, यूनिसेक्सुअल भी हो सकते हैं, बाइसेक्सुअल भी हो सकते हैं कुछ वर्म्स। एग्जाम्पल देख लें, चलिए। एक है बलानोग्लॉसस, काफी इंटरेस्टिंग नाम है बलानोग्लॉसस, एंड एक होता है सैकोग्लॉसस। बलानोग्लॉसस, सैकोग्लॉसस, दो ही एग्जाम्पल दिए हुए हैं। चलिए, तो अगला फाइलम है हमारा Chordata. Chordata के बारे में हमने ऑलरेडी बातें की हुई हैं, हमें कुछ पॉइंट्स पता है, फिर भी आपको बता देता हूं। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, supporting notochord present रहेगा। अभी देखिए, ये आपको एम्ब्रियो का फोटो दिखा है मैंने यहाँ पे, एम्ब्रियो है। एम्ब्रियो क्या होता है? एकदम टाइनी, एकदम छोटा जो बेबी होता है वूम के अंदर, उसको हम एम्ब्रियो बोलते हैं। अभी इसमें आपको वो रॉड दिख रहा है रेड कलर का, वो रॉड क्या है? नोटोकॉर्ड है। It is a supporting rod that supports the body. Simple.
एक बात हो गई। दूसरी बात, नर्व कॉर्ड प्रेजेंट होती है इनके पास। नर्व कॉर्ड मतलब क्या? न्यूरॉन्स का बंडल्स। अपने पास कैसा ब्रेन है, स्पाइनल कॉर्ड है, उसको हम नर्व कॉर्ड बोलते हैं। तो यहाँ पे जो ब्लू ब्लू कलर का पूरा पार्ट दिख रहा है उसके पीठ पे, वो उसका क्या है? Nerve cord. कितना नर्व कॉर्ड है? एक ही है, इट इज सिंगल। अंदर से हॉलो होता है, हमने बात की है, एक टाइनी स्पेस होती है उसके अंदर। तो it is single, it is hollow from inside and it is dorsal, मतलब पीठ पे रहने वाली है। ये मेरी डोर्सल साइड है एंड ये वेंट्रल साइड है। तो ये नर्व कॉर्ड किधर है? डोर्सल साइड पे प्रेजेंट है। ठीक है बच्चों, गिल स्लिट्स प्रेजेंट होते हैं। देखो बच्चों, आप कोई भी Chordata के एनिमल का एम्ब्रियो देखोगे ना, कोई भी एनिमल ले लो, उस एम्ब्रियो में आपको गिल स्लिट्स मिलेगा। अभी अगर मछली बन रही है तो उसमें गिल्स डेवलप होती हैं, लेकिन जब ह्यूमन बनता है तो वो गिल स्लिट्स चली जाती हैं। अभी मेरे पास गिल स्लिट्स नहीं है, लेकिन जब मैं एक एम्ब्रियो था वूम्ब के अंदर मम्मी के, तो मेरे पास भी यहाँ पे स्लिट्स थी। ठीक है, ये कॉमन कैरेक्टर है। जितने भी वर्टिब्रेट्स हैं, जितने भी Chordata में एनिमल्स आते हैं, सबका एम्ब्रियो में उनके पास गिल स्लिट्स होता है। ठीक है, काफी सिंपल है, आई होप समझ में आ रही है बात। And last thing, heart is present on the ventral side. मतलब हमारा हार्ट कहाँ होता है भाई? वेंट्रल साइड पे होता है। ठीक है, डोर्सल साइड पे क्या है? नर्व कॉर्ड है। हार्ट किधर है? वेंट्रल साइड पे है, आगे है। ये सारी बातें समझ में आ गई बच्चों। तो अभी हमें कितने सब फाइलम पढ़ने हैं यहाँ पे? तीन सब फाइलम है, बहुत ही सिंपल है, बहुत ही सिंपल है। एक है urochordata, दूसरा cephalochordata एंड तीसरा है vertebrata, also called as Craniata. सब चीजों के बारे में बात करेंगे, चलिए आगे जाते हैं। तो चलिए let us see the sub phylum Urochordata. अभी urochordata इस वर्ड का मतलब आपको बताता हूं। यूरो मतलब टेल, Chordata मतलब नोटोकॉर्ड, मतलब ये एनिमल्स में उनका नोटोकॉर्ड टेल में प्रेजेंट रहने वाला है। एक बात, अच्छा अभी सुनो, पूरा बात सुनो। दीज आर मरीन एनिमल्स, मतलब एक्सक्लूसिवली आपको खारे पानी में, सी वाटर में मिलने वाली हैं। काफी अजीब से शेप वाले ऑर्गेनिजम्स हैं। एक बात। दूसरी बात, इनका जो बॉडी है बाहर से, it is covered by exoskeleton, एक पतला लेयर होता है उनके बॉडी के बाहर। आपको दिख रहा है यहाँ पे ट्रांसपेरेंट लेयर है, उस लेयर को क्या बोला है? ट्यूनिक। ठीक है, बॉडी के बाहर का कवरिंग क्या है? ट्यूनिक। ठीक है, अभी सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ध्यान से सुनना। Notochord is present in the tail region of larva, मतलब जो एडल्ट्स होते हैं उनके पास नोटोकॉर्ड नहीं है। एडल्ट में नोटोकॉर्ड नहीं है, लेकिन इनका जो लार्वा है, ये लार्वा दिख रहा है आपको यहाँ पे, इसका जो टेल है उस टेल में उसका नोटोकॉर्ड है। ठीक है, लार्वा मतलब एकदम टाइनी बेबी रहेगा इनका, उसके टेल में नोटोकॉर्ड है लेकिन एडल्ट में नोटोकॉर्ड नहीं होगा। तो क्या होगा सुनो, These larva they are free swimming, ये लोग पानी में मस्त स्विमिंग करता है। और इसका टेल दिख रहा है आपको, टेल के अंदर नोटोकॉर्ड दिख रहा है, ठीक है। तो अब होगा क्या, ये लार्वा स्विमिंग करते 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 अल्टीमेटली वो लोग ओशन फ्लोर पे आके बैठ जाएंगे, दे विल सेटल डाउन, ठीक है। फिर इनका जो टेल है वो धीरे धीरे डीजनरेट हो जाएगा एंड उनका जो हेड पार्ट दिख रहा है ना, this head will develop into the adult. आपको सिमिलैरिटी दिख रही है हेड एंड एडल्ट में, उसका पूरा टेल चला गया, टेल के साथ साथ नोटोकॉर्ड भी चला गया, ठीक है। तो हम पॉइंट क्या लिखेंगे, लार्वे मेटामॉर्फोज। मेटामॉर्फोज मतलब develop, change, they change into adults which settle at the bottom of the ocean floor, ठीक है। अभी ये एडल्ट हिल नहीं सकता, लार्वा फ्री स्विमिंग था, वो स्विमिंग कर सकता था, लेकिन एडल्ट अभी एक ही जगह पे रहने वाला है, चिपक गया है, अभी वो हिल सकता नहीं है। यहां तक बात समझ में आई बच्चों, ठीक है। चलिए, दे आर बाइसेक्सुअल। बाइसेक्सुअल मतलब क्या है, इसका बॉडी का यहाँ पे स्ट्रक्चर दिखाया हुआ है, देखिए टेस्टिस भी प्रेजेंट है, नीचे देखना ओवरी भी प्रेजेंट है, दोनों सेक्स ऑर्गन्स एक ही बॉडी के अंदर हैं, तो इसको हम बाइसेक्सुअल बोलेंगे, हर्माफ्रोडाइट भी बोल सकते हैं, ठीक है बच्चों। काफी सिंपल है, ज्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा, आपको इतना ही दिया हुआ है टेक्स्ट बुक में, तो हम लोग एकदम बेसिक आउटलाइन देख रहे हैं urochordata का, ठीक है। चलिए एग्जाम्पल देख लेते हैं। हर्डमेनिया, काफी इंटरेस्टिंग नाम है हर्डमेनिया। चलिए डोलियोलम एंड ओइकोप्लूरा, हर्डमेनिया डोलियोलम ओइकोप्लूरा, ये हो गया urochordata, काफी सिंपल था। चलिए फिर बात करते हैं सब फाइलम cephalochordata के बारे में। ये भी बहुत सिंपल है, देखो these are small fish like marine animals. Marine मतलब वही सी वाटर में मिलने वाली है, छोटी छोटी मछली के जैसा एनिमल है। इसका लेंथ अगर हम देखेंगे ना तो इट इज ऑलमोस्ट 8 सेंटीमीटर, इतने इतने ही होते हैं, छोटे छोटे, ठीक है। फिर notochord is present throughout the length of the body. इस एनिमल का बॉडी में देखो बाबा, उसके हेड से लेके टेल तक आपको जो रॉड दिख रहा है बीच में, सपोर्टिंग रॉड, वो उसका क्या है, नोटोकॉर्ड। पूरे बॉडी में प्रेजेंट है, अभी टेल में हेड में नहीं, फुल बॉडी में नोटोकॉर्ड प्रेजेंट है। अच्छा, अभी एक और बात सुनना, आपको यहाँ पे ऐसा हेयर लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है, ऐसा बाल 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 बाल, वहां से उसका माउथ स्टार्ट हो रहा है। माउथ के पीछे के पार्ट को, अंदर के स्पेस को क्या बोलते हैं, फैरिंग्स बोलते हैं। तो इसका जो फैरिंग्स है, आपको दिख रहा है फैरिंग्स, वो बड़ा है, इट इज बिग, एंड उसके ऊपर स्लिट्स दिख रही हैं। ये क्या है, these are the gill slits. देखिए बच्चों, इसका फैरिंग्स कैसा होता है, बड़ा होता है एंड उसके ऊपर गिल स्लिट्स आपको दिखने वाली हैं, बहुत क्लियरली दिख रही है यहाँ पे, ठीक है।
चलिए, एंड दे आर यूनिसेक्सुअल, मतलब यहाँ पे मेल्स अब अलग होंगे, फीमेल अलग होंगी, एक साथ नहीं रहने वाले हैं, अलग अलग हैं। चलिए, तो एग्जाम्पल आते हैं एम्फीऑक्सस। यहाँ पे देखो उसका हेड पे आपको ऐसे बाल बाल दिख रहे हैं, वहां से उसका माउथ स्टार्ट हो रहा है एंड माउथ के पीछे का जो पूरा रीजन आपको दिख रहा है वो उसका क्या है, फेरिंग्स है। और फेरिंग्स पे जो लाइंस दिख रही हैं वो क्या है, उसकी गिल स्लिट्स हैं। ठीक है बच्चों, इतनी सी बात है, कुछ भी डिफिकल्ट नहीं है। ये हो गया cephalochordata. चलिए, तो लास्ट में बात करते हैं vertebrata या फिर craniata की। इसका नाम का मतलब यह है, vertebrata मतलब इनके पास प्रॉपर वर्टिब्रल कॉलम आ जाएगा एंड craniata मतलब इनके पास प्रॉपर क्रेनियम स्कल आ जाने वाला है। ठीक है, तो यहाँ पे वर्टिब्रल कॉलम भी होगा और स्कल भी होगा, ये दोनों चीजें प्रेजेंट रहने वाली हैं। चलिए, तो ये एम्फीऑक्सस है। अच्छा, ये cephalochordata में आता था, तो नोटोकॉर्ड आगे जाके क्या बन जाता है, notochord transforms into the vertebral column. मतलब vertebrata में अभी जितने भी एनिमल्स आने वाले हैं सबके पास प्रॉपर वर्टिब्रल कॉलम रहने वाली है। ऐसी एक बात। Second point, they have a well developed head. जितने भी एनिमल्स हैं सबके पास एक प्रॉपर डिफाइंड हेड होगा जिसके ऊपर उसके सेंस ऑर्गन्स होने वाले हैं। ठीक है बच्चों, फिर brain is well protected in the cranium. देखो क्रेनियम आ गया, ब्रेन जो है वो किसके अंदर है, क्रेनियम मतलब हमारा स्कल, स्कल के अंदर है हमारा ब्रेन, प्रोटेक्टेड है, काफी सेफ है। ठीक है, अच्छा अभी एंडोस्केलेटन की बात करते हैं, स्केलेटन जो हमारे अंदर है। आपने कार्टिलेज सुना है, अपना जो ईयर्स होता है, नोज के आगे का जो पार्ट होता है, अपना जो ट्रेकिया होता है, यहाँ पे कार्टिलेज प्रेजेंट होती है, आपने सुना है? It is a connective tissue, ninth standard में पढ़ा होगा। तो कुछ कुछ एनिमल्स ऐसे हैं, कुछ कुछ फिशेज ऐसे हैं जिनका पूरा स्केलेटन कार्टिलेज का बना हुआ है। ये जो स्केलेटन आपको दिख रहा है, हैमरहेड शार्क, उसका पूरा स्केलेटन किस चीज का बना है, कार्टिलेज का, तो उसको बोलेंगे कार्टिलेजिनस स्केलेटन। ठीक है, एंड बाकी बहुत सारी फिशेज है जिनका पूरा स्केलेटन बोन्स का बना हुआ है, तो they have a bony skeleton. अभी अपना स्केलेटन बोनी है लेकिन अपने पास भी कार्टिलेज प्रेजेंट है। आपको एक एग्जांपल दूं, अपना जो वर्टिब्रल कॉलम है पूरा बैकबोन, वो छोटे-छोटे बोन्स से बना हुआ है। देखो बोन के नीचे बोन है, लेकिन उन दोनों बोन्स के बीच में एक पतला डिस्क दिख रहा है, वो कार्टिलेज का डिस्क होता है। ठीक है, तो अपने पास भी कार्टिलेज है और बोन्स भी है, दोनों है। ठीक है, एंडोस्केलेटन की बातें समझ में आ गई। चलिए, एंड लास्ट में आपको एक बात बताता हूं, वर्टिब्रेट्स को भी हमने दो ग्रुप में डिवाइड किया हुआ है। ठीक है, एक फर्दर क्लासिफिकेशन आपको बता रहा हूं। एक ग्रुप होता है एग्नाथा, मतलब भी बताऊंगा एग्नाथा, एंड एक होता है नैथोस्टोमाटा। अभी सुनो, एग्नाथा मतलब विदाउट जॉ, ये जो एनिमल्स है ना, इनके पास जॉ नहीं होता। जॉ मतलब क्या, मेरे पास कैसा अपर जॉ लोअर जॉ है, मैं चबा सकता हूं, बाइट कर सकता हूं। इनके पास वैसा जॉ नहीं है। इनका माउथ सर्क्यूलर होता है, देखो यहाँ पे सर्क्यूलर माउथ है और उसके अंदर टीथ लाइक स्ट्रक्चर्स है। ये लोग ऐसा चबा नहीं सकते, बाइट नहीं कर सकते, दे आर विदाउट जॉज। तो ये लोग कौन से ग्रुप में आते हैं, एग्नाथा, ठीक है। फिर नैथोस्टोमाटा में कौन आएगा, विथ जॉज। तो यहाँ पे कौन कौन आ जाएगा भाई, ले लो फिश ले लो भाई, क्रोकोडाइल आ गया, ह्यूमन आ गया, जितने भी बाकी सारे एनिमल्स हैं सबके पास जॉ होते हैं, अपर जॉ लोअर जॉ, चबा सकते हैं, बाइट कर सकते हैं। तो ये हो गया दो groups, Agnatha without jaws, Gnathostomata with jaws, ठीक है। चलिए, तो ये हो गई हमारी सारी Echinodermata, Hemichordata and Chordata की बातें। हमने सब फाइलम भी पढ़ा, कौन सा कौन सा पढ़ा, urochordata, cephalochordata, vertebrata, ठीक है। तो ये सारे कैरेक्टर्स के बेसिस पे ही हमने ये चीज़ पढ़ी हुई है। आई होप आपको समझ में आया है, लेक्चर इंटरेस्टिंग था। अगर आपको मज़ा आया तो लाइक कर देना, शेयर कर देना वीडियो को यार, सब्सक्राइब कर देना चैनल को। And as usual thank you very much.